में आ गया में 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 आए आस्क क्या नहीं ताजी है डियर्ज हम लोग एक करते हैं कि सब नॉर्मल है इसा नॉर्मल वीडियो तो हम सीधा जाते हैं टॉपक की तरफ एक बाइजन है हमारे मुस्लिम ब्रादर जिनका नाम है क्रिश्चिन बैट्समैन बैट्समैन Whatever you wanna call him जो लोग इनको नहीं जानते उनकी लिए इतना जानना काफी है कि पाकिसानियों की जानने से पहले इनको कोई नहीं जानता था इन्होंने उस क्वाल्टी की वीडियो जिससे हाई क्वाल्टी की वीडियो लोग पहले से देख चुके थे बट इ चवानी जो होती है ना चवानी whatever you call it उसकी अगर थैली हो एक उसके अंदर आप रुपेया डाल दो तो थैली फट जती है यही हुआ हमारे बैट्समें मुस्लिम बैट्समें के साथ उनको लोगों ने कहा कि आप मुस्लमानों के साथ जो फलस्तीन में हो रहे हैं उस पर क्यों बात कर रहें इस सब के जवाब में उन्होंने कुछ स्टोरीज शेयर की हैं कुछ अपने हैलाद शेयर की हैं जिसके बाद लोगों ने कहा है बैट्समें बुत तो तो ते आउट है हैर यह टॉपिक मेंली सोशल मीडिया से क्या एफेक्ट पड़ता है वह रियालाइस कराना हमारी अवाम की जो यादाश देना ऐसे मामलात में वह बहुत कमजोर है तो आई थोट आई वोड़ गिव जो रिमाइंडर तो नोट फर्गिव हैं ओके फैम लेट से स्टाइट फैम ब्रॉ अलट फीपल फैमिंग माधियांस तो पोस्ट पालस्ताइन अरे मुस्लिम बैट्स मैं आम सो सोरी यार ब्लडी पकिस्तानी है जिसको स्टार बनाते हैं जिसकी कोई वैल्यों नहीं होती लेकिन उसके ऑपीनीक को वैल्यों देते हैं फिर उसको कहते हैं किसी कौस की ओपर अपनों बिनीन कर op उपjor करो तुझे कहते हैं जालिम मजलूमों को मार रहा है इस तूपिट लेकिन आप में भी ना मुस्लिम बैट्समें हमारे कुछ लोकल यूटूइबर जो हैं पाकिस्टानी क्म्यूनिटी के या इन्फुरॉएंसर्ट उनकी तरह एक जरह सीम पाया जाता है क्या आपने पॉलिटिकल हेट आसकर के हमारी वाम की ना एक दो अफते की है ठीक है नहीं लेकर आपने यह नहीं करना आपना के स्टोरी लगानी है पने हां बनने है कि मैं नहीं लगाऊंगा स्टोरी और आपने डबल हेट लेनी है उसके बाद यह फिर उसे वो कीड़ा है जो हमारे लोकर इंफूएंसर में भी पाया जाता है क्योंकि जब उनको किसी टॉपिक भी बात नहीं करने होती तो वो कहते है पॉलिटेक्स जो है ना उसका एंटर्टेंमेंट से कोई तालग नहीं होना चाहिए मैं मेरा मुझे पॉलिटेक्स में ट्रस्ट ही नहीं है तो मेरा उसकी पूर उपिनियन ही कोई नहीं है मुसलिम बैट्समेन भाई आपकी बात ठीक है पॉलिटेक्स अंटचिबल है तब ही हम सोचल मीडिया पर लीडर्स को अपने पॉलिटिकल लीडर्स को बहुर रहे हैं कि बातें नहीं करो तुम लोग एक लिए प्रॉटेस्टेंग शियर ऑन पकिस्तान फॉर योर ओन कंट्री है एक तरफ आप कहते हैं कि आप को पकिस्तान से मुखबब्ट इसलिए आप क्रिटिसाइज कर रहे हैं वराप पकिस्तान को बेडर हालत में देखना चाहते हैं अगर आपको इतनी मुखबब्वत होत also filled with garbage and you are the whole trash can how come people still live on the bare minimum oh Allah de band dek social media does not change the world on its own but social media starts a conversation social media के वज़ा से लोगो में इतनी हमत आई कि अपने साथ किये गे जुल्म वगारा को वो लोग शेयर कार पाते हैं oh yeah you wanna keep with the hate comments and spam my post you'll get blocked happily I don't need you here well guess who else doesn't need you here in my one year in Pakistan I have tried my best to betray that Pakistani are not terrorists so Israeli are not their government so therefore they are not terrorists either इसे कहते हैं two sides खेलना मैंने कितनी कोशिच किया लोगों को दिखाने की दुनिया को दिखाने की Pakistani terrorists में होते हला कि मेरे देखने वाले सारे कि उनकी government जो ऐसी है वो नहीं ऐसे इससे ज्यादा दोगला मुनाफिक statement कोई दे ही नहीं सकता देखो हमारे कुछ politicians कुछ YouTubers कूछ लोग इतना safe खेल रहे है politically correct but let me just say this इसराइल में सिर्फ उनकी हकुमत कराप नहीं है उनके लोग जाके पलस्तीनियों के गार खेंचते हैं ठीक है उनको गरों से बाहर नकारते हैं उनके गरों में जाके रहना शुरू कर देते हैं optimism can never be fueled by hate who the hell is talking about optimism when people are dying you dumb idiot इस स्टोरी के बादे से एक लड़की ने वैसे इसकी normal follower जिसके 20 followers है ठीक है यह याद रखना उसने इसे कुछ DM किये कि इस issue पे बोलो तुमारी responsibility बनती है जिस पे इसका फिर होई कहना था कि social media से कुछ भी नहीं होता social media पे जो अवाज है उसे कोई नहीं सुनता तो फिर तू किस तरह लोगों को दिखा रहा है कि पकिस्तानी terrorist नहीं है मतलब अगर social media फजूल है उसका कोई असर नहीं पढ़ता रियल उस पे तो फिर तू लोगों का mind किस तरह चेंज का रहा है फिशले एक साल से जो तूने खुद क्लेम किया है difference in doing and praying hence the reason third world countries are based on prayers and first world countries are based on doers like i said do something about israel and yes अगर तूम कुछ कार नहीं सकते हो तो अवाज भी ना उठाओ और ना ही batsman भाई को मजबूर करो देखो third world country है हम मानते हैं लेकिन फिर first world country वाले यहां पर आके audience क्यों grab कर रहे हैं cause you can't do anything lol anyway enjoy your day talking shit about the world will make your life better okay talking shit about israel is equal to talking shit about world good point yeah posting on social media with your 20 followers had made the difference well guess what now it does make the difference क्योंके 20-20 करके आपको लोग अनफॉलो कर रहे हैं आपके चैनल को और आपके Instagram को और इस controversy के बाद जब वो followers lose का रहे थे तो एक दिन बाद उनके मंगनी भी टूट गई थी तो उन्होंने आके थोड़ी सी apology दी उसको apology नहीं का Pakistan has welcome with me with open arms and I love everyone who has been supporting the channel over the past year to show the good image of this country and the fun side अच्छा मतलब अगर आपने Badsman भाई को subscribe किया है तो आप Pakistan के अच्छी image दिखाने में अपना role play का रहे हैं और fun side दिखा रहे हैं कि असल जो side है ना वो तो बड़ी drone ही है Pakistan की Like I said twisting facts and spreading hate is easier than finding solutions for a change ओ मैं आप समझा जब हम लोग फलस्तीन के लिए stories लगा रहे थे tweets का रहे थे तो Badsman भाई तब नहीं बोह रहे थी क्योंकि वो solution डून रहे थे यार Let's think optimistically When I had my shahadah I have learned that Islam is a religion of peace when I see the social media comments from Pakistani I don't see peace I see hate and violence We have to make sure we represent the religion in a positive way across the world अब ये भी को ट्रिक होती है जब आप Controversy में भास के हो ना आपने लोगों को वो small एक हिस्सा दिखाना जो आपको वाइलनस की threats दे रहे है तो आपने कहने देखो मैं मुस्लमान को था मैंने जाना था कि Islam peace का religion है पर तुम लोग अब मेरी गलत बात पे मिजोरिटी मुझे criticize का रही है लेकिन वो minority जो है वो थोड़ी limit क्रॉस का रही है तो मैं उस minority को दिखाऊंगा और तुम लोगों को साथ में बोलूँगा कि अगर तुमने मुझे ये बोला तो तुमने इस्लाम को मिस्रेप्रेजेंट किया है I also want to tell you that making these videos is not easy for my new video I went to Arangi Town in Karachi which is the biggest slum in the world I was filming at the extreme police channel here to show you that even people in the slums are good people as a result I was two days in bed with food poisoning and fever if I wouldn't care about Pakistan I would be sitting at home doing reaction videos वो बस कर देओ बाई जान तू पकिस्तान के लिए नहीं कर रहा पकिस्तान तुम आया तुझे इन वीडियो की वज़ा से पैसे मिलते हैं brand deals मिलती है जो tourist agencies होती है वो तुझे sponsor करती है पैसा चाप रहे तूँ इन वीडियो की वज़ा से अपने करुबार के लिए तूँ ये struggle कर रहा है not for Pakistan इसके बाद बाई जाने स्टोरी लगाई के no hate against Asians, Muslims, Armenians, Blacks, LGBTQ, Christians, Jews, Jews blue में जब फलस्तीन में मुस्लिम मार रहे हैं इन बाई सब को पढ़ी है कि Jews against hate नहीं spread करनी LGBT, HYZ, उनको सपोर्ट करने की नहीं पड़ी है, है रहे कोई नहीं नहीं मुसलिम है नहीं यहाँ पर कई पुराने पुराने बटक के उनको सपोर्ट करने लाग गए है आजकल इसके साथ-साथ, जोया नासर ने अपनी engagement तोड़ दी है, इस वज़े से क्योंके वो के culture को, पकिस्तान को मतलब respect नहीं करता तो जिस group ने पहले इसे अबू बना रहा था, अब उन्होंने जोया बाजी को अम्मा बना ली है अब देखो कल को इनकी engagement दुबारा हो जए तो लोगों ने कहना है, that's their personal life है तो अभी भी personal life है उसने अपनी personal life के लिए एक decision ले के मुझ पर यह तो पहसान नहीं किया और काफी articles, news वह रहा है है, इनकी engagement दो दिन पहले ही टूट गई थी, यह publicity stunt है but who gives a shit about their relationship and the topic is his opinion अपना part play करो, Instagram पे अगर follow करते हो, unfollow करो, वरना कोई जरूँतनी उसके post पर जाके comment करके उसे engagement देने की YouTube पे अगर subscribe किया हुए है, तो unsubscribe करो, अब हमने अपने Muslim batsman को थोड़ा सा अपना Muslim brother होने के नाते हमने उनको सही रास्ता दिखाने की कोशिश कर लिया है तो अपने पकिस्तानी बाइयों को मैं यह कहना चाहूँगा कि सारी गलतिक इन गोरों की नहीं है, अब यह कोर गोरा भी आया हुए है जो कुछ साल पहले पकिस्तान को डी फेम करके गया था और हमने उसको भी दबा दबा कि उसके YouTube करियर को एक और बूस्त दिया है, ओके फिर मिल सा, ओके बाइस मैं बाइ, तेक केर, वरी वरी गूद ब्रदर